chopra education Youtube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, सबसे पहले तो मैं आपके उज्जवल भविष्य की कामना करता हूं। ईश्वर से प्रार्थना करता हूं कि आपको ऐसा मनोबल प्रदान करे कि आप NEET 21 आसानी से क्रैक कर सकें, क्योंकि मनोबल से ही जीत हासिल होती है। प्रिपरेशन तकरीबन सभी बच्चों की समान ही होती है, मगर सक्सेस वही होते हैं जिनको कॉन्फिडेंस होता है कि मैं इस बार NEET 21 अवश्य ही क्रैक करूँगा। इस Video में हम NEET 21 के Dress Code के बारे में बात करेंगे कि आपको एग्जाम के दिन क्या पहनकर जाना है और क्या नहीं पहनना है। तो इस बार NEET 21 की एग्जाम में अप्रोक्स 16 लाख स्टूडेंट अपीयर होंगे। इनमें से अप्रोक्स 14 लाख स्टूडेंट ऐसे होंगे जो ड्रॉपर होंगे और अप्रोक्स 2 लाख स्टूडेंट फ्रेशर होंगे जो पहली बार नीट का एग्जाम देंगे। तो जो स्टूडेंट ड्रॉपर हैं उनको तो Dress Code का अच्छी तरह से मालूम है क्या पहनकर जाना है क्या नहीं पहनना है, क्योंकि जब आपने पिछले साल नीट का एग्ज़ाम दिया था तो उसमें जो ड्रेस पहनी थी वही पहनकर जा सकते हैं, यानी कि इस बार 21 के लिए कोई चेंजिंग नहीं है। जो NEET 21 में Dress Code था और जो एग्ज़ाम के रूल फॉलो हुए थे वही रूल इस बार भी फॉलो होंगे। तो आप अपने माइंड में पिछले साल कैसे एग्ज़ाम हुआ था उसकी पिक्चर रिवाइंड कर लें, एग्जाम के लिए सेम रूल फॉलो होंगे। जो 2 लाख स्टूडेंट इस बार फ्रेशर हैं वो पहली बार एग्जाम दे रहे हैं तो उनको Dress Code के बारे में ज़रूर कंफ्यूजन हो सकता है। तो सबसे पहले हम चर्चा करेंगे कि एग्जाम के दिन क्या पहने। तो एग्जाम के दिन मेल और फीमेल कैंडिडेट शर्ट और टी शर्ट पहन सकते हैं, लेकिन इसमें ध्यान रहे कि हाफ स्लीव होना चाहिए। ये फुल बाजू की जो शर्ट है और टी शर्ट है वो बिल्कुल ही अलाउ नहीं है, यानी कि हाफ स्लीव की ही शर्ट और टी शर्ट पहन सकते हैं। इसमें जीन्स और ट्राउज़र पहन सकते हैं, लेकिन ध्यान रहे कि जीन्स सिंपल हो और जीन्स और ट्राउज़र में बिग बटन्स बिग पॉकेट्स ना हो। और जीन्स में भी बहुत सारे पॉकेट्स होते हैं, जैसे किसी किसी जीन्स में तो घुटनों से नीचे तक के पॉकेट्स होते हैं और काफ़ी बड़े बड़े बटन्स भी होते हैं। तो इस प्रकार के जीन्स आप न पहने, सिंपल जीन्स पहने। इसमें लाइट क्लोथ अलाउ नहीं है। इसके अलावा आप सैंडल्स, स्लीपर्स ये पहन सकते हैं, लेकिन ये लो हील्स की होनी चाहिए, ये परमिटेड हैं। लो हील्स की स्लीपर और सैंडल पहन सकते हैं। ये बिल्कुल क्लियर है कि आप शूज़ बिल्कुल भी पहनकर नहीं जाएंगे, तो सॉक्स और शूज़ न पहने, आप बिल्कुल ही सिंपल ड्रेस पहने। इसके अलावा जो कल्चरल और जो कस्टमरी ड्रेस हैं, जैसे जिसे सांस्कृतिक व पारंपरिक ड्रेस कहते हैं, जैसे बुर्का हो गया, पगड़ी हो गया, कृपाण हो गया, कड़ा हो गया, जो सिख कैंडिडेट पहनते हैं, तो ये पहन सकते हैं, लेकिन चेकिंग के लिए आपको एग्ज़ाम सेंटर पर एग्ज़ाम के दिन एक आवर्स पहले पहुंचना होगा, यानी कि आप साढ़े बारह बजे तक पहुँच जाएँ तो इसके बाद में आप एग्ज़ाम दे सकते हैं चेकिंग के बाद में। तो आप ये जो ड्रेस है वो पहन सकते हैं। इसके अलावा जो इसमें आपने आइटम कौन-कौन से लेकर जाने हैं, तो इसमें जो आइटम लेकर जाने हैं वो आइटम है एडमिट कार्ड आपको लेकर जाना है। तो ये एडमिट कार्ड 9 सितंबर या इससे एक दो दिन पहले भी डाउनलोड हो सकता है। ये इसकी वेबसाइट पर अपलोड हो जाएंगे तो आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं एनटीए की वेबसाइट पर। जब ये अपलोड होंगे तो हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे और कैसे क्या आपने डाउनलोड करना है, क्या इस पर पेस्ट करना है, इसके साथ में कौन-कौन से जो एडिशनल पेपर हैं वो डाउनलोड करने हैं, अंडरटेकिंग डाउनलोड करने, कैसे इसको फिल करना है, वो सारा जब ये एडमिट कार्ड डाउनलोड हो जाएंगे तब आपको इन्फॉर्म कर देंगे इसमें। तो आपको एडमिट कार्ड एनटीए की वेबसाइट से डाउनलोड कर लेना है और इसके ऊपर एक पासपोर्ट का साइज़ का फ़ोटोग्राफ आपने चिपका देना है। इसके अलावा एडमिट कार्ड के अलावा आप एक पासपोर्ट साइज़ का फ़ोटोग्राफ लेके जाना है साथ में। एग्ज़ाम हॉल में वो आपको अटेंडेंस सीट पर चिपकाना है। ये वही फ़ोटो होना चाहिए जो आपने एप्लीकेशन फॉर्म फिल करते समय अपलोड किया था, वही आपको पासपोर्ट साइज़ का एक फ़ोटोग्राफ लेकर जाना है। इसके बाद में एक ओरिजिनल आईडी प्रूफ लेके जाना है आपको, और जो P W D B D candidate हैं, दिव्यांग कैंडिडेट हैं, उनको उनका सर्टिफिकेट लेके जाना है। पी डब्ल्यू बी डी का ओरिजिनल सर्टिफिकेट ये लेकर जाना है। जो ओरिजिनल आईडी प्रूफ होंगे उसमें आधार कार्ड हो सकता है, इसमें ट्वेल्थ का एडमिट कार्ड हो सकता है फोटोग्राफ के साथ, उस पर फोटोग्राफ होना चाहिए ट्वेल्थ के जो एडमिट कार्ड है उसमें वो भी चल सकता है। इलेक्शन कार्ड भी हो सकता है, राशन कार्ड भी हो सकता है, बैंक अकाउंट पासबुक फोटोग्राफ के साथ में, और पासपोर्ट भी हो सकता है। तो ये ID proof valid ID proof हैं, ये आप इसमें से कोई एक ओरिजिनल आईडी प्रूफ लेकर जा सकते हैं। जो पीडब्ल्यूबीडी जो दिव्यांग कैंडिडेट हैं उनको सर्टिफिकेट तो लेकर ही जाना है, अगर उन्हें स्क्राइब अवेल कर रखा है तो स्क्राइब का भी आईडी प्रूफ उनको लेकर जाना है। जो आपने फॉर्म में मेंशन किया है उनका आईडी प्रूफ वो लेके जाना है स्क्राइब का, और स्क्राइब के भी दो पासपोर्ट साइज के फोटोग्राफ आपको लेकर जाने हैं। इसके अलावा एक पोस्ट कार्ड साइज का फोटोग्राफ आपको वाइट बैकग्राउंड का जो आपने एप्लीकेशन फॉर्म में अपलोड किया था, तो एडमिट कार्ड के साथ प्रोफॉर्मा डाउनलोड होगा, उस प्रोफॉर्मा पर आपने पेस्ट करके एग्जाम हॉल में ये एग्जामिनर को हैंड ओवर करना है आपने, ये उस समय आपने दे देना है। तो ये भी आपको एडमिट कार्ड जब डाउनलोड होंगे तब आपको बता देंगे कि कैसे आपने डाउनलोड करके उस पर अफिक्स करना है। तो इस प्रकार से आई ये आप चार आइटम एग्जाम सेंटर में लेके जा सकते हैं। इसके अलावा आपको कुछ भी नहीं लेकर जाने हैं। ये जो आपको आइटम नहीं लेके जाने हैं उसकी भी लिस्ट दे रखी है, लेकिन आपको ज़रूरत ही नहीं होगी इन चार आइटम के अलावा आइटम ले जाने की, क्योंकि एग्ज़ाम सेंटर में आपको ज़रूरत पड़ेगी एक पेन की जो एम आर सीट भरनी है आपको, तो एम आर सीट के लिए पेन आपको वहाँ ही प्रोवाइड होगा एग्जाम हॉल में, एन टी ए द्वारा प्रोवाइड करवाया जाएगा। तो आपने कोई किसी प्रकार का आइटम नहीं लेके जाना है। जो आइटम नहीं लेके जाना है उसकी भी यहाँ लिस्ट दे रखी है, तो इसमें आप देख सकते हैं। इसमें ज्योमेट्री पेंसिल बॉक्स है, प्लास्टिक पोचेज है इसमें, इसके अलावा calculator, pen, scale, writing pad, pen drive, eraser, calculator, log table, electronic pen, scanner, इस प्रकार के आइटम नहीं लेके जाने हैं। Mobile phone, Bluetooth, earphone, microphone, pager, health band भी नहीं लेकर जाने हैं। इसके अलावा आपने हैंडबैग, बेल्ट, कैप इस प्रकार के आइटम भी नहीं लेके जाने हैं। वॉच भी नहीं लेके जाने हैं। ब्रेसलेट, कैमरा इस प्रकार के आइटम भी नहीं लेके जाने हैं। वॉच आपको एग्ज़ाम सेंटर में वहाँ वॉल पर लगी हुई मिलेगी, उसमें आप अपना टाइम देख सकते हैं, कितना टाइम आपने कवर कर लिया है, कितना टाइम बचा हुआ है। इसके अलावा ऑर्नामेंट्स, मेटेलिक आइटम हैं वो नहीं लेकर जाने हैं। इसके अलावा फूड आइटम कोई नहीं लेके जाना है। वाटर बॉटल वगैरह इस प्रकार के आइटम नहीं लेके जाने हैं। ये जब एडमिट कार्ड डाउनलोड होगा उसमें लिखा होगा कि आपको सैनिटाइज की बोतल, ट्रांसपेरेंट वाटर बॉटल लेके जानी है या नहीं, तो उस समय आपको बता देंगे। फिलहाल आपको ये आइटम नहीं लेके जाने हैं। इसमें माइक्रोचिप, कैमरा, ब्लूटूथ इस प्रकार के डिवाइस नहीं लेके जाने हैं जो कम्युनिकेशन डिवाइस होते हैं। तो इस प्रकार के कोई भी आइटम आपको नहीं लेकर जाना है। इसके बाद इसके बाद में जो ये सेंटर पर सामान रखने के लिए एनटीए ने बिल्कुल क्लियर कर दिया है कि आप अपने अरेंजमेंट पर सामान रखें। जैसे कैंडिडेट के पास में इंपॉर्टेंट आइटम्स होते हैं, जैसे मोबाइल सभी के पास होते हैं, हेडफोन होते हैं, तो इस प्रकार के आइटम उनको कहाँ रखने हैं। तो काफ़ी सारे स्टूडेंट के साथ में तो उनके पेरेंट्स जाते हैं तो वो अपने पेरेंट्स को दे सकते हैं, उनके लिए तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। लेकिन जो कैंडिडेट सिंगल जाते हैं एग्ज़ाम देने के लिए तो वो अपने एग्ज़ाम से पहले चले जाएं और दुकान वगैरह पर अपने अरेंजमेंट पर ये सामान रख दें, जैसे मोबाइल हो गया, इसमें आपका वॉलेट हो गया, तो इस प्रकार के आइटम रख दें। पैसे आप जेब में ले जा सकते हैं, तो बाकी आइटम आप दुकान पर रख सकते हैं। तो अपने अरेंजमेंट पर इस प्रकार के आइटम पहले ही रख के चले जाएं, एग्ज़ाम सेंटर पर पहले चले जाएं, ताकि इस प्रकार का अरेंजमेंट हो सके आपका। तो ये एक वीडियो था जिसमें मैंने आपको बताया है कि कौन से आइटम आपने पहन के जाने हैं, कौन से नहीं पहन के जाने हैं। बाकी काफ़ी सारे स्टूडेंट ऐसे ही हैं जिन्होंने पहली बार सॉरी पहले भी एग्ज़ाम दिया है, नीट ट्वेंटी का एग्ज़ाम दिया है, किसी ने नाइनटीन का एग्ज़ाम भी दिया है, तो उनको तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, जो पहले पहन के जा रहे थे वैसे पहन के जा सकते हैं। जो नए फ्रेशर कैंडिडेट हैं वो अपना एग्ज़ाम के दिन ये आइटम पहन के जा सकते हैं जो मैंने आपको बताया है। तो आपको सिंपल कपड़े पहन के जाने हैं, ज़्यादा डरने की ज़रूरत नहीं है। आपको एग्ज़ाम हॉल से किसी भी कंडीशन में बाहर नहीं किया जाएगा। एग्ज़ाम की कुछ प्रोटोकॉल्स होते हैं वो आपको फॉलो करने हैं, जैसे चेकिंग वगैरह हो गया, तो इस प्रकार के ये एग्ज़ाम के दिन आपको आइटम्स लेकर जाने हैं, नहीं लेके जाने, ये मैंने आपको बता दिया है। तो वीडियो के अंत में आपसे यही कहना चाहूँगा कि आप टेंशन फ्री होकर एग्ज़ाम देने जाएं और चिल होकर एग्ज़ाम दें, किसी प्रकार की कोई टेंशन नहीं लें। आपका एग्ज़ाम अच्छा जाएगा और एग्ज़ाम अच्छा होगा और आपका NEET 21 में सिलेक्शन अवश्य ही होगा। तो दोस्तों इसी आशा और विश्वास के साथ मिलेंगे नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।